Hello friends, आज हम लोग सीखेंगे बिल्कुल मार्केट से भी ज़्यादा yummy tasty chocolate Swiss roll banana. Swiss roll तो अक्सर आप मार्केट में खाते हैं, पर अगर इस तरह से बनाइएगा तो आप मार्केट से खाना ही छोड़ देंगे। इतना ज़्यादा फ्रेश और यम्मी बनता है, बहुत ही ज़्यादा चॉकलेटी बनता है। देखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में उससे भी ज़्यादा आपको टेस्टी लगेगा। तो स्पॉन्ज बनाना भी सीखेंगे, जो कि चूल्हे पर सीखिए और परफेक्ट तरीके से chocolate गनाश बनाना सीखिए, परफेक्ट तरीके से व्हिप क्रीम भी बनाना सीखेंगे।
स्पॉन्ज से लेकर व्हिप क्रीम से लेकर सारी जानकारी है, वीडियो को पूरी ज़रूर देखिए।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जानकारी लीजिए कि हम लोग कौन सा प्रेमिक्स यूज़ करते हैं। ये वाला प्रेमिक्स बेकरी में भी यूज़ किया जाता है, बहुत अच्छा प्रेमिक्स होता है। देखिए पिल्सबरी का chocolate प्रेमिक्स है, पाँच किलो का पैक मेरे पास था। इसकी जानकारी मैंने पहले वीडियो में बताई है, तो उसका एक डिटेल वीडियो बनाया था जिसमें स्पॉन्ज बना के बतलाया था। तो फ्रेंड्स, ये पिल्सबरी का chocolate प्रेमिक्स पाँच किलो का पैक मेरे पास है। ऑनलाइन भी आपको मिल जाता है, नहीं मिलता है तो मार्केट में पता करिएगा, आपको ज़रूर मिल जाएगा। जहाँ पे केक का सामान मिलता है आपको इजीली मिल जाएगा। तो यही वाला प्रेमिक्स आज हम लोग यूज़ करने जा रहे हैं। एगलेस होता है फ्रेंड्स। और यहाँ पर जो टिन यूज़ करने जा रहे हैं ना, वो सात इंच देखिए चौड़ा है, मैं आपको दिखला दे रही हूँ। और ये सात इंच इधर से भी चौड़ा है। तो ये जो भी हम लोग बनाने जा रहे हैं ना रेसिपी, उसके लिए यहाँ देखिए दो इंच ऊंचा है। तो जो भी रेसिपी बनाने जा रहे हैं ना, उसके लिए सही टिन का माप होना चाहिए, सही प्रेमिक्स लेना होता है सही क्वांटिटी में, तभी आपका ये रेसिपी सही बनेगा। यहाँ पे देखिए थोड़ा तेल लगा लिए और एक पेपर बिछा दीजिए, बटर पेपर। और मेरे पास बटर पेपर अभी बिल्कुल ख़त्म है, तो मैं सिंपल पेपर को बिछा दी हूँ। और सिंपल पेपर भी बहुत अच्छा काम करता है। अगर नीचे तेल लगा दीजिएगा, फिर पेपर बिछा के ऊपर से भी ना तेल लगा दीजिएगा ना, तो बिल्कुल बटर पेपर जैसा काम करता है। ये देखिए ऊपर से भी मैंने तेल लगा दिया और इस तरह से टिन को तैयार कर लिया है। इसको साइड रखते हैं अभी। और ये टिन बिल्कुल परफेक्ट रहेगा जो हम लोग बनाने जा रहे हैं अभी इसमें स्पॉन्ज। तो फ्रेंड्स, अभी यहाँ पर हम लोग प्रेमिक्स ले ले रहे हैं। देखिए ये वन कप है ना, मतलब वन फोर्टी फाइव ग्राम एक कप में मेरा गया है, ठीक है, ग्राम में भी बता रही हूँ आपको। और आधा कप और डालेंगे, मतलब इसी कप से। तो इतना मैंने ले लिया chocolate प्रेमिक्स। अभी आपको बहुत हिसाब से इसमें पानी डालना है, ज़्यादा पानी आपको एक बार में नहीं डालना है, ठीक है। और पानी डाल के इसमें हम लोग को एक चम्मच, छोटी चम्मच से आपको रिफाइंड तेल डालना है। ये एक चम्मच रिफाइंड तेल, ठीक है। अब तेल ऐसा लीजिएगा ना जिसमें कोई भी महक नहीं आए, कोई फ्लेवर, कोई स्मेल नहीं आना चाहिए। अभी बीटर से इसको तीन मिनट तक अच्छे से बीट करेंगे, ढाई से तीन मिनट कर लीजिएगा। पानी का ज़रूरत लगेगा तो थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा। और फ्रेंड्स, ये ना अभी त्योहारों का मौसम आ रहा है, तो इस तरह से ना आप Swiss Roll बना के जब मेहमानों को देंगे ना, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और तारीफ़ तो होगी वो अलग भाई कि देखिए Swiss Roll भी बना लेते हैं आप।
तो Swiss Roll, केक ये सब तो मेरे चैनल पर आपको मिलेगा ही। केक की तो बहुत सारी रेसिपी है, आप वो भी जाके सीख सकते हैं। कप केक्स है, तो बहुत सी रेसिपीज़ है, आप इन त्योहारों में ज़रूर ट्राई करिए ये सब यम्मी रेसिपीज़। और देखिए यहाँ पर ना थोड़ा सा पानी और डाला है और अच्छे से देखिए बीट कर रहे हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि जब भी आप प्रेमिक्स यूज़ करते हैं ना, बहुत अच्छे से बीट किया करिए, जिससे कि जालीदार और बहुत अच्छा आपका स्पॉन्ज बनता है। ये देखिए हो चुका है ये ढाई मिनट अच्छे से मिक्स। अभी फ्रेंड्स क्या करेंगे कि अपना जो ये बैटर है, देखिए बैटर आप देखिए इस कंसिस्टेंसी का बैटर रखिएगा, इतना ही पानी डालिएगा ताकि ऐसा बैटर बने आपका, ये परफेक्ट रहता है। और इसको डाल देंगे अपने केक टिन में। अभी जितना हमने बैटर लिया है ना, उस हिसाब से हमारा अच्छा खासा अमाउंट में Swiss Roll बन जाएगा। और यहाँ पर देखिए इसको हम लोग बिल्कुल बराबर फैला रहे हैं। अभी फैला लिया है और थोड़ा सा इसे एडजस्ट कर लेते हैं कुछ इस तरह से, ताकि सब जगह बैटर बराबर हो जाए। और उसके बाद जैसे मैंने आपको बोला कि हम लोग कढ़ाई में तो आज बेक नहीं कर पाएंगे क्योंकि मेरा केक टिन बड़ा है, अक्सर मैं कढ़ाई में आपको दिखाती हूँ। अगर आपका केक टिन बड़ा है तो आप कोई बड़ा सा पतीला ले लीजिए इस तरह से। देखिए ये ना एल्यूमिनियम का पतीला है और एल्यूमिनियम ना बहुत ज़्यादा अच्छा मुझे लगता है केक वगैरह बेक करने के लिए। और देखिए ये भारी एक एल्यूमिनियम का पतीला है, इसमें आपको एक रखना पड़ेगा वायर रैक या छोटी सी कटोरी भी रख सकते हैं अगर आपके पास वायर रैक नहीं है तो। आज सीखिए चूल्हे पे बड़ी आसानी से आप स्पॉन्ज तैयार कर सकते हैं। जिनके पास ओवन नहीं है उनके लिए तो बहुत आसान होगा। और देखिए ये एक वायर रैक मैं रख रही हूँ। वायर रैक एक ले लीजिएगा ना फ्रेंड्स तो बहुत अच्छा रहता है, और नहीं है अगर अभी तो आप कटोरी रख लीजिएगा, उसमें भी हो जाता है। छोटी सी कटोरी, बहुत बड़ी सी कटोरी नहीं, छोटी सी कटोरी रख लीजिएगा। और ये गया हमारा केक टिन। देखिए इसमें अच्छे से एडजस्ट हो जा रहा है, बाकी कोई भी बर्तन में मेरा ये केक टिन नहीं एडजस्ट हो रहा था। अभी ढक्कन लगा देंगे और चूल्हे पे इसको चढ़ाना है, ठीक है। तो चूल्हे पर अभी आपको ना हाई फ्लेम में इसको थोड़ी देर रखना है। क्या करिएगा कि डेढ़ मिनट कम से कम हाई फ्लेम पर इसको रहने दीजिएगा। इससे क्या होगा कि ये बाहरी बर्तन है ना, तुरंत आपका पूरा बर्तन गर्म हो जाएगा, क्योंकि हमने बर्तन को प्रीहीट नहीं किया था, इसीलिए बोल रही हूँ आपको। तो इसको क्या करना है, पहले डेढ़ मिनट हाई फ्लेम पर रहने दीजिए और डेढ़ मिनट के बाद आपको फ्लेम को ना बिल्कुल लो कर देना है, क्योंकि केक जो हमारा बेक होगा ना वो लो फ्लेम में बेक होगा। ये देखिए पूरा लो कर दिया है और अभी इसको हम लोग बेक होने देते हैं। बीस मिनट तक इसको बेक होने के बाद इसको खोल के देखेंगे। फ्रेंड्स जब मैंने इसको खोला तो मुझे आधा घंटा ना लग गया इसको बेक करने में।
आधा घंटा मुझे लग गया था और ये देख सकते हैं बहुत अच्छा सा बेक हुआ है। जहाँ से भी आप दबाइएगा ना वापस उछल के ऊपर आएगा। इसका मतलब है आपका पूरा स्पॉन्ज ना बेक हो चुका है। चाहे तो आप कोई पिक डाल के देख सकते हैं, लेकिन ये बहुत सही पहचान है कि हमारा केक बेक हो चुका है कि दस नहीं रहा छूने से। वो देखने से भी पता चल जाता है फ्रेंड्स। करते करते आपको भी आइडिया हो जाएगा। अभी एक छोटा आ, मतलब कि हम लोग पतीला ले रहे हैं, बिल्कुल छोटा सा है, और इसमें ना अभी हम लोग को गनाश बनाना है। तो गनाश के लिए मैं यूज़ करने जा रही हूँ मोडे का chocolate. मोडे का chocolate कंपाउंड जो आता है ना, अक्सर केक के लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं। ये देखिए, ये बेकरी में भी यूज़ किया जाता है क्योंकि इसका टेक्सचर बहुत सिल्की होता है, खाने में तो इतना यमी होता है ये chocolate की मत पूछिए। और आपको ये सस्ता भी मिल जाता है, एक बड़ा आप लेके आएंगे तो। और इसको ना हम लोग चॉप करेंगे, ठीक है, पतला पतला चॉप करेंगे। और देख आप देखिए कितना बड़ा साइज़ मैंने एक बार में लिया है। और इसको चॉप कर लेंगे। और अभी इसका बनाना है हमें गनाश। तो इसको चॉप करके एक छोटा टुकड़ा और मैं ले ली थी और इसको भी मैंने इसी तरह से बारीक बारीक चॉप कर लिया। chocolate को चॉप करने के बाद हम लोग थोड़ा सा दूध ले रहे हैं। आप यहाँ फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं, मैं दूध ले रही हूँ। फ्रेंड्स, अभी जितना chocolate है ना उसका बस आधा हम लोग को दूध मिलाना है, क्योंकि अगर मैं बराबर इसमें दूध मिला दूंगी तो इसको सेट हो ठंड सेट होने में, ठंडा होने में समय लग जाएगा। इसीलिए मैंने ना आधा ही दूध मिलाया इसमें, क्योंकि जब आपको तुरंत गनाश बना के काम करना होता है ना फ्रेंड्स, इसी तरह से गनाश तैयार किया करिए तो आपका गनाश ना जल्दी सेट हो जाता है और टाइम नहीं लगता ज़्यादा। ऐसे तो मैंने बराबर बराबर दूध और chocolate मिला के बताया है गनाश बनाने, लेकिन उसमें ना सेट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अभी मेरे पास बिल्कुल समय था नहीं, मैंने धीमे धीमे फ्लेम में देखिए इसको चढ़ा दिया है, ठीक है। और अभी धीमे फ्लेम में ही आपको रखना है और chocolate को ऐसे चलाते रहना है, छोड़ नहीं देना है आपको, नहीं तो chocolate ना वो जलने का चांसेस रहता है। चलाते हुए देखिए ये पूरा मेल्ट हो गया है ना, तो ये हमारा गनाश तैयार हो गया। अब ये गनाश ना बिल्कुल गाढ़ा हमने तैयार किया है और इसको थोड़ी देर पंखे के नीचे रख दीजिए या थोड़ी देर फ्रिज में रख दीजिएगा ना, तो ये बिल्कुल सेट हो जाता है थोड़ी ही देर में। और यहाँ पर अभी चलिए हम लोग बना लेते हैं क्रीम। तो ये आप देख रहे हैं ना, ये स्टार व्हिप क्रीम है, ठीक है। स्टार व्हिप क्रीम की डिटेल वीडियो मैंने डाली थी और आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आया, बहुत हेल्पफुल थी आप सबके लिए, जाके ज़रूर देखिए जिन्होंने नहीं देखा है। एक कप मैं ले ले रही हूँ सेम कप से अपना व्हिप क्रीम और इसको अभी बीट करेंगे। तो ये बीटर का भी जानकारी दिया है, ये 400 वाट का मेरा बीटर है, इसका भी जानकारी दिया है। देखिए अभी ना स्लो में इसको लो स्पीड में मैंने रखा हुआ है। लो स्पीड से ही स्टार्ट किया करिए जब भी आप क्रीम को व्हिप करते हैं। और क्रीम अभी चिल्ड है, बस मेल्टेड हो, मेल्ट हो गई है, जमी जमी नहीं है, लेकिन क्या है कि वो चिल्ड है और ये फ्रिज से निकाले थे बस। उसके बाद जैसे ही आइस क्रिस्टल्स हट जाता है आप व्हिप कर सकते हैं।
और इसको जब भी आप स्टोर करें ना, फ्रीज़र में स्टोर करें, जब भी आप व्हिप क्रीम का डब्बा को स्टोर करते हैं। अभी देखिए थोड़ा थोड़ा पीक आने लगा ना, तो इसमें क्या किया मैंने, मीडियम कर दिया अभी। और थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होने लगेगा ना, आप मीडियम कर दीजिए स्पीड को। अभी मीडियम में इसको हम लोग व्हिप कर रहे हैं और जब भी व्हिप करिए ना तो सब जगह व्हिप करिए ऐसे घुमाते हुए, ताकि हर जगह का क्रीम व्हिप हो। और अभी देखिए फिर से पीक आना स्टार्ट हो गया, थोड़ा और गाढ़ा होने लगा तो क्या किए, पूरा हाई स्पीड कर दिए हैं। हाई स्पीड में इसको हम लोग देखिए व्हिप कर रहे हैं। और अभी आप देख सकते हैं इसमें कैसे पैटर्न बनने लगा है ना, तो बस थोड़ी देर में अब हमारा क्रीम रेडी हो जाएगा। और ये पहचान ऐसे पैटर्न बनने लगेगा ना, उसका मतलब थोड़ी देर और, और उसके बाद आपका व्हिप क्रीम परफेक्ट तैयार हो जाता है। तो ये हमारा थोड़ी देर करने के बाद देखिए रेडी हो चुका है लगभग। तो अब हम लोग क्या करेंगे, बीटर को कर देते हैं बंद। अभी मैं आपको दिखा रही हूँ इसको पलट करके भी कि कितना अच्छा हमारा क्रीम रेडी हुआ है, कि बिल्कुल ऐसा स्टिफ पीक का देखिए क्रीम बन गया है। देखिए तो इतना आपको बीट करना है फ्रेंड्स। कई बार लोगों को लगता है कि बीट हो चुका है लेकिन वो नहीं होता है। ऐसे आप देख लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा, हिलेगा ही नहीं अपनी जगह से। इसका मतलब क्रीम आपका अच्छे से व्हिप हो गया है। ठीक है, तो अब क्रीम भी तैयार है। और अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे, और वो है हमारा स्पॉन्ज को लेयर कट करना। तो फ्रेंड्स इतना जो मोटा आप स्पॉन्ज देख रहे हैं ना, Swiss Roll के लिए बहुत ज़्यादा मोटा हो जाएगा, इसको घुमाने में दिक्कत होगा आपको रोल करने में, इसलिए ना आपको पतला करना है। तो इससे मेरा दो बन जाएगा आराम से। तो इसका देखिए मैंने लेयर कट कर लिया, तो इससे दो बन जाएगा आराम से। देखिए अभी ऊपर से थोड़ा सा उभरा हुआ दिख रहा है तो उसको मैं थोड़ा सा हटा ले रही हूँ, बिल्कुल हल्का सा। और थोड़ी देर रख दिए थे ना, इसलिए स्पॉन्ज ऊपर से थोड़ा सा स्टिकी जैसा हो गया है, तो उसको हटा दिया है। और अभी हम लोग ले रहे हैं, देखिए ऐसा पॉलीथीन आता है ना, पॉलीथीन आपके पास भी होगा, मतलब थोड़ा मोटा है, प्लास्टिक बोल सकते हैं, थोड़ा मोटा प्लास्टिक है। और क्या किए हैं इसको ना हम लोग दो कट कर लिए हैं, दो ले लिया मैंने। अभी देखिए कैसे कर रहे हैं, स्पॉन्ज को रखा मैंने, पहला वाला स्पॉन्ज भी ऐसे ही बनाया, ये दूसरा वाला दिखा रही हूँ। स्पॉन्ज को रखा और क्रीम को देखिए हम लोग बराबर फैला रहे हैं। अच्छा, एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, क्रीम आपको बहुत ज़्यादा मोटा लेयर इसमें नहीं लगाना है, वरना रोल करते समय आपको दिक्कत होगा। थोड़ा पतला लेयर का क्रीम आपको यहाँ अप्लाई करना है। अभी सब जगह आपको बराबर क्रीम अप्लाई करना है। ये देखिए, तो पूरा कॉर्नर कॉर्नर तक आप अच्छे से लगा लीजिए क्रीम को। और लगा लेने के बाद हमारा ये गनाश है ना, देखिए कितना अच्छा गाढ़ा हो गया है ना।
तो इसको अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी पैलेट नाइफ से इसको स्प्रेड कर लेंगे इस तरह से। देखिए तो ना ये chocolate गनाश बहुत अच्छा टेस्ट देगा, क्योंकि भाई chocolate वाला बन रहा है तो अंदर भी chocolate का स्वाद आना चाहिए, इसलिए मैंने यहाँ गनाश डाला। और रोल कैसे करना है वो देखिए, देखिए साइड साइड से आपको पॉलीथीन को पकड़ना है, ठीक है, और फिर यहाँ पे प्रेस करना है और फिर नेक्स्ट आपको वैसे ही करना है। प्रेस करके दब गया, अभी फिर से आपको पॉलीथीन को पकड़ के इस तरह से घुमाना है और दबाना है। देखिए इस तरह से रोल हो गया। एक एक बार प्रेस करिए ताकि वो अच्छे से पकड़ आ जाए उसमें अच्छे से। अभी फिर से ऐसे रोल करिए, फिर से करिए। ये बहुत ही सही प्रोसेस है, इस तरह से करिएगा आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होगा। ये देखिए ये हो गया ना। अब बस इसको ऐसे मोड़ दीजिए पॉलीथीन को इस तरह से, और इसको अभी क्या करना है, ऐसे मोड़ के इसी तरह से फ्रिज में रखना है, ठीक है। ये खुलने का कोई चांस नहीं है, आपको ऐसा लग रहा है तो आप कुछ इसमें बांध सकते हैं, तो लेकिन बांधने का कोई ज़रूरत नहीं है, या सेलो टेप हल्का सा दे सकते हैं, लेकिन मैंने कुछ भी नहीं किया, ऐसे ही रख दिया था दबा के। और देखिए पहला वाला जो मैंने किया था ना, सेम प्रोसेस से किया था, ऐसे ही ऐसे ही मैंने स्प्रेड कर लिया था क्रीम को बराबर, और इसमें भी हमने डाला था chocolate गनाश। chocolate गनाश डाल के फैला लिया था और इसी तरह से रोल करके इसको भी रखा था। तो मतलब दोनों मैंने फ्रीज़ में रख दिया था अच्छे से आधा घंटा सेट होने के लिए। आधा घंटा बाद जब सेट हो जाएगा तब नेक्स्ट प्रोसेस इसका करना पड़ेगा हम लोग को। तो चलिए फ्रीज़ में इसको भी रखते हैं। तो दोनों ही मैंने ऐसे ही रखा। फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हमारा गनाश तो अच्छा खासा गाढ़ा हो ही गया था, इसको हम लोग डाल देंगे क्रीम में, क्योंकि अभी हम लोग को और भी काम करना है, तो अभी chocolate क्रीम से काम करेंगे। तो क्रीम को मैंने थोड़ा सा ना वाइट क्रीम निकाल के रखा है डिज़ाइनिंग करने के लिए, और बाकी में हम लोग डाल दिया है chocolate गनाश थोड़ा सा। और इस तरह से ना बहुत चॉकलेटी क्रीम बनता है, आप बना के देखिएगा बहुत टेस्टी बनता है। और ये रहा देखिए सेट हो गया है, आधे घंटे के बाद इसको मैंने खोला है। ये देखिए अभी आप इसको ऐसे भी रख दीजिएगा तो ये नहीं खुलेगा। तो देख लीजिएगा आपका सेट हो गया, हो सकता है आपको थोड़ा सा ज़्यादा समय भी लगे, तो आप ये चीज़ देख लीजिएगा। और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे कि पैलेट नाइफ से, छोटे वाले पैलेट नाइफ से मैं काम कर रही हूँ, और इसको ना हम लोग देखिए क्रीम का एक लेयर लगा रहे हैं। ये देखिए क्रीम का लेयर अभी हम लोग को एक थिक लेयर लगा देना है और इसको बहुत अच्छे से स्मूथ करना है। तो एंड में भी अच्छे से थोड़ा स्मूथ कर लीजिए। ऐसे तो एंड जो दोनों एंड है उसको तो हम लोग थोड़ा थोड़ा कट करके हटाएंगे, और लेकिन फिर भी एंड तक हम लोग स्मूथ कर रहे हैं इसको इस तरह से। मैंने बस पैलेट नाइफ ही यूज़ किया था स्मूथ करने के लिए, और इस तरह से आपको दोनों को करना है, ठीक है। मैं अभी आपको एक दिखला दे रही हूँ, वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। देखिए ये हो गया था स्मूथ, और इसको भी थोड़ी देर के लिए हम लोग को क्या करना है, फ्रिज में रखना है, ठीक है।
फ्रिज में इसको रखेंगे थोड़ी देर के लिए, क्योंकि कट करते समय ना थोड़ा सेट हो जाएगा तो अच्छा रहेगा। और नेक्स्ट हमने ऐसे ही किया था दूसरे वाले को भी, दूसरे वाले को भी सेम प्रोसेस से हमने स्मूथ कर लिया था और इसको भी फ्रिज में रख लिया था। तो फ्रिज में रखने के बाद कम से कम आधा घंटा फिर सेट किया और उसके बाद अभी कट कर रहे हैं। देखिए जो सामने वाला हिस्सा है ना उसको हटा दे रहे हैं। इससे क्या होगा ना कि बिल्कुल सही सीधा सीधा स्मूथ सारा साइज हम लोग को मिलेगा। अभी क्या करना है, जब आप नाइफ़ से कट करिएगा तो नाइफ़ को एक बार साफ़ करिएगा। नेक्स्ट जो भी कट करने जा रहे हैं उसके लिए नाइफ़ को साफ़ करिएगा तो क्या होगा कि क्रम्स वगैरह ना ऊपर चिपकेगा नहीं, अच्छा अच्छा लगेगा, ऊपर साफ़ सुथरा लगेगा। तो एक एक बार कट करेंगे, एक एक बार नाइफ नाइफ़ को साफ़ करेंगे और इस तरह से हम लोग पीसेस को निकालेंगे। इस तरह से आपको पीस निकालना है। तो फ्रेंड्स स्टेप बाय स्टेप आप देखा करिए। और देखिए ये एंड वाला मैंने निकाल दिया, इसको भी हम लोग नहीं रखेंगे, इसको हटा देंगे। बच्चे लोग तो कुछ छोड़ने वाले हैं नहीं, सब खा लेंगे। और यहाँ पर देखिए ये एक हो गया। अब दूसरा को भी आपको ऐसे ही करना है। स्टार्टिंग वाला एक काट के हटा देंगे और उसके बाद फिर बराबर पीसेस अपना कर लेंगे। इस तरह से देखिए हो गया सारा पीसेस। और इसको मैंने दूसरे प्लेट में रख दिया, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, आप पैलेट नाइफ़ की मदद से बड़ी ईजिली उठा सकते हैं इसको। देखिए इस तरह से अगर आपको सजाना है ना किसी प्लेट में, मेहमानों के सामने सर्व करना है तो इस तरह से आप कर सकते हैं। अभी टू डी नोज़ल लिया है और जो हमने व्हिप क्रीम निकाला था ना उससे डिज़ाइन कर रहे हैं। देखिए बस ऐसे छोटा छोटा डिज़ाइन। तो सब में देखिए डिज़ाइन करना है आपको इसी तरह से। और ये देखिए मेरा, मैंने इसी तरह से सब में डिज़ाइन कर लिया था। और इसको करने के बाद ना बहुत ज़्यादा और खूबसूरत लगने लगा। पहले मैंने सोचा था कि नहीं करूँगी, पर करने के बाद देखा तो लगा कि सही किया जो किया मैंने डिज़ाइन इसमें। और यहाँ पर देखिए चेरी को ना हाफ हाफ कट कर लिया है, और क्योंकि छोटा छोटा पीस है इसलिए हाफ हाफ कट करके वैसे ऐसे सजा दिया है इस डिज़ाइन के ऊपर में। और इस तरह से हमारा Swiss Roll हो जाएगा तैयार। तो जब आप घर पे इतना अच्छा Swiss Roll बना सकते हैं तो फिर क्यों मार्केट से लाना। अब मार्केट में जैसे जो भी है फ्रेंड्स, बहुत तरह का क्रीम, अलग-अलग तरह का कलर, बहुत चीज़ ऐसा यूज़ किया जाता है कि जो कि हेल्थ के लिए सही नहीं होता है। तो हम लोग घर पे ही इसको बनाएं। ऐसे मैंने होममेड प्रेमिक्स भी बनाना बतलाया है चैनल पर, chocolate वाला, उससे भी आप स्पॉन्ज बना सकते हैं, जैसी आपकी मर्ज़ी है। तो फ्रेंड्स देखिए बहुत यम्मी था खाने में, देखने में जितना यम्मी लग रहा है उससे ज़्यादा तो खाने में ही यम्मी था। तो इस तरह से हमने बनाया Swiss Roll chocolate फ्लेवर में। तो नेक्स्ट वीडियो में दूसरे दूसरे फ्लेवर में भी लेकर के आऊँगी, जैसे स्ट्रॉबेरी, पाइनएप्पल, तो वो सब भी सीखिएगा फ्रेंड्स और आप घर पे ट्राई करिएगा और इन फेस्टिवल सीज़न में ज़रूर ट्राई करिएगा ये यम्मी Swiss Roll की रेसिपी, जो कि मेहमानों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपके कोई भी सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.